हेलो गाइस, मैं आपका भाई दोस्त educator of Economics Love Kaushik आपके सामने लेकर आया हूं माइक्रो Economics का forms Of Market चैप्टर। एक क्लास के अंदर पूरा चैप्टर खत्म करा दूंगा। ये चैप्टर मुझे पता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को दिक्कत देता है, परेशानी देता है, बहुत सारे कॉन्सेप्ट है ना इनको क्लियर नहीं होते। ये वीडियो देखोगे एक एक कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा, परेशानी वाली कोई बात नहीं होगी। तो छोटी सी वीडियो के अंदर पूरा चैप्टर खत्म करूंगा। forms Of Market में हर एक तरीके से आपको सारे फीचर्स बताऊंगा। बस आपको मन से लगन से पूरा वीडियो देखना है। अगर कोई दिक्कत डाउट परेशानी हो तो कमेंट सेक्शन में बतानी है, क्योंकि जो समस्या आप बताओगे तभी मैं उसका समाधान निकालूंगा। अपना रिश्ता बहुत अच्छा जम गया गुरु। आपन पता है क्या, जो तुम कह रहे हो मैं उस चीज के ऊपर वीडियो बना रहा हूं, और जिस तरीके से आपकी प्रॉब्लम आ रही है तो मैं उसका समाधान भी कर रहा हूं। कैसे कर रहा हूं? क्योंकि आप बता रहे हो तब कर रहा हूं। तो दोस्तों forms Of Market को आपको बताऊं तो माइक्रो Economics में दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। एक होती है परफेक्ट कंपटीशन, यहां लिख देता हूं, परफेक्ट की स्पेलिंग आपको जैसी मर्जी दिख रही हो। दूसरी होती है इंपरफेक्ट कंपटीशन। परफेक्ट कंपटीशन का एक नाम हो रहा है, इसको कंप्लीट कंपटीशन या फिर प्योर कंपटीशन बोल देते हैं प्यार से, डरने वाली कोई बात नहीं है। अब तुम्हें ना इसको फील कराऊंगा, ये तब फील होगा ना तब जहन में बसता है, तब कॉन्सेप्ट याद रहते हैं, रट्टा मारने की जरूरत ही नहीं पड़ती। ठीक है, इंपरफेक्ट कंपटीशन का दूसरा नाम छोड़ो, इंप्योर कंपटीशन बोलते हैं वो तो। इसके अंदर वैरायटी है तीन जो आपके कोर्स में है। इंपरफेक्ट कंपटीशन की पहली टाइप मोनोपोली, दूसरी टाइप हम पढ़ेंगे ओलिगोपोली, और तीसरी टाइप हम पढ़ेंगे मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन। इसी में आपको बताऊंगा कि डुओपोली और ट्राइपोली क्या होता है ओलिगोपोली वाले में। ठीक है, तो दिल थाम के तसल्ली से कंपटीशन को मैं शॉर्ट में ऐसे लिख देता हूं, आप समझ जाना। परफेक्ट कंपटीशन की बात करेंगे, खाली पेज रखा हुआ है इसलिए क्योंकि तुम्हें समझाऊंगा। अब शांति से एक बात मानते हुए चलना कि तुम कोई बिजनेस कर रहे हो, काम धंधा कर रहे हो, तुम्हारे पास एक ऐसी चीज है जो तुमने, मान लो एक चीज क्या है, मान लो ये पेन है, ये पेन को बनाने के लिए तुमने दस रुपए खर्च किए और इस पेन को मार्केट में तुम पचास रुपए का बेच रहे हो और दुनिया मजे से खरीद रही है, ऐसा मान के चल लो। फिर ये बात किसी थर्ड पर्सन को पता लग जाती है कि भाई दस रुपए का रॉ मटेरियल खरीद के बंदा पचास रुपए का फिनिश्ड आइटम बेच रहा है, पेन बेच रहा है, यानी चालीस रुपए का प्रॉफिट एक पेन के ऊपर कमा रहा है। तो दूसरा बंदा भी क्या करेगा, उसके पास इनिशिएटिव है, वो दस रुपए का, उसको अगर पूरी नॉलेज हो गई, परफेक्ट नॉलेज हो गई कि दस का सामान आ रहा है, दस का ये बना रहा है इस चीज को, तो वो पचास से कम का दस का बनाएगा, मार्केट में फोर्टी नाइन का बेचेगा, बिल्कुल बिकेगा उसका। अब किसका नहीं बिकेगा, तुम्हारा नहीं बिकेगा, क्योंकि हम ये मानकर चल रहे हैं कि उसने डिट्टो वैसा ही पेन बना दिया जैसा आप बना रहे हो, परफेक्टली सेम चीज बना दी है ना। तो आपको जबरदस्ती इसका ये वाला प्राइस एक्सेप्ट करना पड़ेगा।
जबरदस्ती क्या मतलब, कंडीशन ही ऐसी हो गई है कि दोनों सेम चीज बना रहे हो, आप महँगी बेच रहे हो, वो सस्ती बेच रहा है, तो सस्ते वाले का बिकेगा, आपका बिकेगा नहीं, तो 49 आपको प्राइस एक्सेप्ट करना पड़ेगा। अब यही बात किसी और फर्म को पता लगती है तो वो 10 रुपए का सामान खरीद के 48 का बेच रहा है, तो अब इसको भी और इसको भी दोनों को 48 का ही बेचना पड़ेगा, नहीं तो इसका ही सामान बिकेगा, क्योंकि हर दुकान पे सेम सामान हो तो मैं उसी दुकान से सामान लूँगा जिसका सस्ता है, अगर सेम हो तो। सेम की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब देख लो ना यार, Hindustan petroleum, Indian Oil, Bharat petroleum, Reliance petroleum, सब सेम रेट पे पेट्रोल बेच रहे हैं। अगर इनमें से कोई भी रेट सस्ता कर देना पेट्रोल का कंपेरेटिवली एक दूसरे से कंपैरिजन में, तो दुनिया उससे ही पेट्रोल लेने लग जाएगी, है ना, सब सेम रेट पे बेच रहे हैं। तो अगर इसने एक बंदे को और पता लग गया, उसने प्राइस 10 का बना के 40 का कर दिया, तो इन सबको अब 40 में बेचना पड़ेगा। तो यार अगर ये बात पता लगती रही तो एक टाइम ऐसा आएगा जब वो बंदा 10 का बना के 11 में बेचेगा, तो सारी फर्म्स को प्रोडक्ट 11 में बेचना पड़ेगा, ये प्राइस एक्सेप्ट करना पड़ेगा। और ये प्राइस है ना यूनिफॉर्म होता जाएगा। यूनिफॉर्म का मतलब ऊपर नीचे नहीं, यूनिफॉर्म का मतलब हर एक फर्म के पास कांस्टेंट होता जाएगा, सारी फर्म को सेम प्राइस पे सामान बेचना पड़ेगा, ज्यादा पे नहीं बेच सकते। अच्छा, Economics में एक खास बात है, अंदर की बात आज समझा रहा हूं, समझो। अगर मैं बोल रहा हूं किसी सामान को बनाने की मार्जिनल कॉस्ट 10 रुपए है, तो इसके अंदर ना इतना सा प्रॉफिट इंक्लूडेड है, यानी अगर मैं 10 रुपए का सामान बना रहा हूं और मुझे 10 रुपए ही मिल रहे हैं सामान बेचने के बदले, तो मुझे ऐसा नहीं लगेगा कि मैंने कुछ किया नहीं। सर्वाइवल लेवल का प्रॉफिट, नॉर्मल प्रॉफिट मुझे हो जाता है, ये मान के चलो। आप ये मत मानना कि 10 की मार्जिनल कॉस्ट है और 10 रुपए का ही सामान बेचा है तो कोई फायदा नहीं हो रहा, ना ना, थोड़ा सा फायदा हो रहा है कि फर्म इस बेसिस पे सर्वाइव कर लेगी, इतना सा फायदा है इसके अंदर, चालाक होते हैं Economics वाले, <clears throat> समझे। तो एक बंदे ने 10 रुपए का सामान उसको खरीद, अ, मतलब पता लगा तो 10 रुपए का ही बेचना शुरू कर दिया, मतलब उसको पता लगा 10 की कॉस्ट आती है तो 10 का ही सामान बेचना शुरू कर दिया। तो दुनिया जितनी भी नंबर ऑफ फर्म होगी वो 10 रुपए का ही बेचेगी। ऐसे में पता है नंबर ऑफ फर्म्स बहुत ज्यादा हो चुकी होंगी। ये वो मार्केट की कंपटीशन की फॉर्म बन गई है जहाँ पर किसी भी एक सामान को बेचने वाले फर्म बहुत सारी हैं, सारी फर्म एक ही जैसा सामान बेच रही हैं और उनके नंबर्स बहुत सारे हैं, खरीदने वाले बहुत सारे, बेचने वाले बहुत सारे, सेम प्राइस पे सब बेच रहे हैं और किसी को कोई मना नहीं कर रखा, किसी को कोई रोक टोक नहीं लगा रखी कि कोई कंपनी इस सामान को नहीं बना सकती, सबको अलाउड है, सब बनाओ। तो ये मार्केट को बोलते हैं परफेक्ट कंपटीशन। परफेक्ट कंपटीशन फिर वो फॉर्म Of Market हुई जहाँ पर किसी भी सामान को बेचने वाली बहुत सारी फर्म्स होती हैं, बहुत सारे सेलर्स होते हैं। कौन सा सामान बेच रहे हैं? ऐसा सामान जो हर दुकान पे सेम है, अलग नहीं है। अलग होगा तो एक और फॉर्म Of Market है, वो आगे कराऊँगा। तो परफेक्ट कंपटीशन की कुछ फीचर्स है जो आपको करनी है, वो फीचर्स अच्छे से पढ़ेंगे। ये मेरा समझाने का तरीका था कि यहाँ पर कॉस्ट है और अलग-अलग फर्म कैसे एक साथ आ रही है और मार्केट बना रही है, उस मार्केट को परफेक्ट कंपटीशन बोलते हैं। असलियत में ये इमेजिनेशन है, इमेजिनरी मार्केट है, अपने आसपास ये मार्केट देखने को नहीं मिल रही।
लेकिन आप इमेजिन करके देखोगे तो दिस सिचुएशन इज पॉसिबल। अभी आपके लेवल पे इसको इतना सोचना नहीं है, सीधा फीचर्स पे आएंगे। ये परफेक्ट कंपटीशन की दोस्तों कुछ फीचर्स हैं, यहां लिखेंगे फीचर्स। फीचर्स बड़ी इंपॉर्टेंट है जो आपको करनी है। पेन का कलर थोड़ा पतला करते हैं, यहां आ जाओ। पहली फीचर लिखी है large number of buyers and sellers. Sellers का मतलब फर्म्स है, यहां पर कितनी फर्म्स होती है ये पता नहीं है, आप इसको अनलिमिटेड फर्म्स लिख सकते हो, अनलिमिटेड सेलर लिख सकते हो, ऐसा लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहां जो सामान बेचा जाता है वो होमोजीनियस है, यानी हर दुकान पे सेम सामान है, लगभग आइडेंटिकल है। आइडेंटिकल ट्विंस सुना है, जुड़वा बच्चे, सलमान खान की जुड़वा पिक्चर देखी हो तो वो सेम सेम से थे ना, ऐसे ही हर दुकान पे आइडेंटिकल सामान मिलता है ट्विंस की तरह। तो ये आइडेंटिकल प्रोडक्ट होता है। आपसे कोई पूछे कि आइडेंटिकल प्रोडक्ट या होमोजीनियस प्रोडक्ट क्या होता है, तो it refers to the product which is same in every aspect, similar in every aspect like height, weight, colour, size, shape में हर दुकान पे सेम हो, अलग ना हो। अब पेट्रोल का एग्जांपल दे सकता हूं, देखो हर एक सेलर सेम पेट्रोल बेच रहा है, अलग नहीं बेच रहा। In reality there is no example of perfect competition, exact कोई परफेक्ट एग्जांपल नहीं है परफेक्ट कंपटीशन का, ठीक है। यहां पर freedom of entry and exit है, कोई भी फर्म आके एंट्री करो, कोई भी फर्म अपनी दुकान बंद करके चली जाओ, फ्रीडम है, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। और हर एक बंदे को परफेक्ट नॉलेज है, बायर को भी सेलर को भी, कि सामान कैसे बना है, कौन सी टेक्नोलॉजी का यूज हुआ है, क्या रॉ मटेरियल है, कितना लेवल ऑफ कंपटीशन है, कितनी कॉस्ट आ रही है, कितना प्रॉफिट हो रहा है, सबको सारी नॉलेज है, सबको सारी नॉलेज है। तभी तो ये सिचुएशन आई है कि सबको पता लग गया कि दस रुपए का सामान बन रहा है और इतने इतने का बिक रहा है, तभी तो ये कांड हुआ है। वरना तो आराम से मोज से पचास रुपए का बेच रहे थे, प्रॉफिट कमा रहे थे, मोटा मार्जिन था, लेकिन नहीं हुआ मार्जिन, मार्जिन सबसे कम हो गया। ऐसा मार्जिन हो गया कि फर्म सिर्फ जिंदा रहेगी, नो प्रॉफिट नो लॉस। एक ऐसा प्रॉफिट जो नॉर्मल लेवल ऑफ प्रॉफिट पे आता है, उसको बोलते हैं सिर्फ इतना प्रॉफिट कि कंपनी जिंदा रहे। मतलब कई लोगों से पूछा है ना भाई, दुकान खोल के बैठे हैं, क्या चक्कर है ताऊ, प्रॉफिट हो रहा नहीं हो रहा? ताऊ कहता है यार टाइम पास हो रहा है भाई, मतलब चल रही है दुकान, मतलब ज्यादा प्रॉफिट नहीं हो रहा है, इतना हो रहा है कि हाँ बस दुकान खुली रहे। तो ऐसी चार बड़ी इंपॉर्टेंट फीचर्स है परफेक्ट कंपटीशन की। यहां पर यूनिफॉर्म प्राइस होता है जो एक फर्म को एक्सेप्ट करना पड़ता है। फर्म तो बहुत सारी हो गई यहां पर अनलिमिटेड, ठीक है। तो firm is price taker, price taker है फर्म, फर्म ने प्राइस एक्सेप्ट किया है। प्राइस किससे एक्सेप्ट किया है? प्राइस इज डिसाइडेड बाय, यानी determined by market, determined by market या फिर इंडस्ट्री, कोई भी वर्ड यूज कर लो। इन सबने मिलकर प्राइस डिसाइड किया था। कैसे डिसाइड किया था देखो पीछे, ऐसे प्राइस डिसाइड हो रहा था, कोई किसी के पास मीटिंग बिठाने नहीं गया कि भाई कितना प्राइस रखना है। ऑटोमेटिकली वो सस्ते में बेच रहा है तो हमें सस्ते में बेचना पड़ गया। वो मजबूरी को अब डिटर्मिनेशन बोल लो कि इस तरीके से डिसाइड हो रहा है, उस तरीके से मानना पड़ेगा। तो प्राइस इंडस्ट्री डिसाइड कर रही है, तो फर्म का प्राइस टेकर होना यहां पर है। यूनिफॉर्म यानी फिक्स्ड प्राइस है, जीरो सेलिंग कॉस्ट है। इसका मतलब समझना बड़ा कैड़ा पॉइंट है, बहुत सारे टीचरों ने इसको समझाया नहीं है, मैंने देख लिया कि क्या होता है ये। देखो अगर मानो दस रुपए की कॉस्ट आ रही है प्रोडक्ट की और दस रुपए की प्राइस रख दिया सबने, तो बहुत सारी फर्म है, एक फर्म इस सामान की एडवर्टीजमेंट कर रही है सेलिंग करने के लिए, कूपन दे रही है, डिस्काउंट कूपन वगैरह, उस फर्म को नुकसान नहीं होगा? होगा, क्योंकि कम से कम लेवल पे तो बेच रहे हैं सब सामान, अगर कोई एडवर्टीजमेंट कर देगा तो नुकसान का लेवल हो जाएगा। यानी फालतू का खर्चा कोई फर्म कर ही नहीं सकती, करती नहीं है। क्यों नहीं करती? करने का नुकसान ही है। तो यहां पर कोई भी सेलिंग कॉस्ट, सेलिंग कॉस्ट को बोलते हैं एडवर्टीजमेंट कॉस्ट, कोई एडवर्टीजमेंट कॉस्ट नहीं होती, एडवर्टाइजिंग एडवर्टीजमेंट कुछ भी बोल लो, कोई एडवर्टीजमेंट एडवर्टाइजिंग कॉस्ट नहीं है बाबू यहाँ पे, तो इस बात की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। फिर यहां पर एआर और एमआर एक दूसरे के बराबर होते हैं। ये बात समझने के लिए आपको रेवेन्यू वाले चैप्टर की नॉलेज होनी चाहिए। एआर कर्व डिमांड कर्व होता है, यहां पर डिमांड परफेक्टली इलास्टिक होती है। डिमांड की अगर बात की जाए, नाइन्थ पॉइंट बना लो, लेकिन नाइन्थ पॉइंट बनाने से पहले ये अगर एक इस फर्म का एआर कर्व है तो यही एमआर कर्व है, ठीक है। और यहां पर परफेक्टली इलास्टिक डिमांड होती है, परफेक्टली इलास्टिक डिमांड, इसका भी मतलब बता देता हूं। Demand curve parallel to X axis होता है, ये डिमांड कर्व है, ये एक्चुअली एआर कर्व को डिमांड कर्व बोलते हैं, सेम बात हो गई। क्यों? इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड वाले चैप्टर में यह बताया गया था जिस गुड के जितने ज्यादा सब्स्टिट्यूट होंगे उस गुड की इलास्टिसिटी उतनी ज्यादा होगी। यहां पर जो होमोजीनियस प्रोडक्ट नाम की फीचर है, ये फीचर बताती है कि जो सामान दुकानों पे बेचा जा रहा है वो हर दुकान पे सेम है, तो एग्जैक्ट सब्स्टिट्यूट हो गया ना। तो कितने सब्स्टिट्यूट हैं, मतलब एक जैसे दिखने वाली सारी चीजें हैं, तो यहां पर परफेक्ट सब्स्टिट्यूट है, मतलब बहुत सारे सब्स्टिट्यूट मान सकते हो, तो इलास्टिसिटी भी बहुत सारी है, तो परफेक्टली इलास्टिक डिमांड इसकी वजह से। कोई पूछ ले कि परफेक्ट कंपटीशन में डिमांड परफेक्टली इलास्टिक क्यों होती है, तो आइडेंटिकल यानी होमोजीनियस प्रोडक्ट होने की वजह से डिमांड परफेक्टली इलास्टिक होती है, ठीक है। ये तो फीचर्स तुमने पढ़ ली, अब एग्जाम में आएगी तो लिखोगे कैसे भाई? स्टार्टिंग की चार फीचर की एक्सप्लेनेशन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आ सकती है तीन तीन नंबर के, बाकी तो एक एक नंबर की कहानी है। इसलिए स्टार्टिंग की चार फीचर बड़े अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करके यहां पर लिखी हुई है, आपके नोट्स के काम आएगी, आपको स्क्रीनशॉट लेने की जरूरत नहीं है। ये नोट्स आप PW की मोबाइल ऐप पे डाउनलोड कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। पहली फीचर बताई थी, देखो परफेक्ट कंपटीशन की पहली feature large number of buyers and sellers. अपना पेन का कलर चेंज करूंगा, ऑरेंज कर लूंगा, चलो जी। ये लिखा है large number of buyers and sellers, बहुत सारे बायर्स और बहुत सारे सेलर्स होते हैं। इसका मतलब समझा दूं, पीछे तो लिखा ही हुआ है। इतने ज्यादा सेलर होते हैं कि कोई अकेला सेलर बायर को यह कहकर प्राइस बदल नहीं सकता कि भाई मैं तेरे को सस्ते में दे दूंगा, तू मेरे से सामान खरीद ले। तो कोई अकेला सेलर प्राइस को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता।
क्यों? क्योंकि एक सेलर पूरी बड़ी मार्केट का छोटा सा हिस्सा है, बहुत छोटी क्वांटिटी बेच रहा है। अब कोई बोलेगा नहीं बहुत सारी क्वांटिटी बेच रहा हो तो, अरे बहुत सारी बेच रहा होगा, एक ऐसी मार्केट है जहां पर अनलिमिटेड सेलर है, तो कोई भी सेलर ले लो वो बहुत छोटा पोर्शन सप्लाई कर रहा है। तो ऐसा कह नहीं देते दुकान पे जाके चल यार तेरे लिए सस्ता सामान लगा देता हूं तू खरीद ले, यहां नहीं बोल सकता कोई भी। और कभी-कभी बायर प्राइस को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करता है, प्राइस को बदलवाता है, कहता है देख मैं तेरी दुकान से बहुत सारा सामान ले लूंगा तो प्राइस कम लगा ले। या दुकानदार बोलता है अरे अगर मैं तेरे को एक यूनिट बेचूंगा एक रुपया कम करके तो मुझे एक रुपये का नुकसान होगा, 500 यूनिट पे एक रुपया कम करूंगा तो 500 रुपये का नुकसान कम होगा, मतलब 500 रुपये का नुकसान ज्यादा हो जाएगा। तो जितना ज्यादा क्वांटिटी मैं तुझे प्राइस कम करके बेचूंगा उतना ही ज्यादा नुकसान होगा। तो यहां पे प्राइस कम भी नहीं कर सकता, ना तो बायर प्राइस को इन्फ्लुएंस कर सकता क्योंकि टोटल डिमांड के बहुत छोटी सी डिमांड वो खरीद रहा है, या फिर प्राइस उस मार्जिन पे है जहां कम करते नुकसान होगा, ना सेलर एग्जिस्टिंग प्राइस को इन्फ्लुएंस कर सकता। तो इसके एक्सप्लेनेशन में आपने लिखना ही है, लिखा है it implies that under perfect competition no individual seller और बायर, सेलर और बायर कोई भी इंडिविजुअल बंदा can affect prevailing price of the commodity. जो मार्केट में प्रिवेल कर रहा है प्राइस, एग्जिस्ट कर रहा है प्राइस, उसको कोई भी चेंज नहीं कर सकता। सारी स्टोरी यहां पे है, ठीक है। अगली, होमोजीनियस प्रोडक्ट होने की वजह से चीज की डिमांड परफेक्टली इलास्टिक होती है। यहां पर होमोजीनियस प्रोडक्ट की डेफिनेशन भी लिख दी जो मैंने बताई थी, और एक्सप्लेनेशन भी लिखी हुई है। हर दुकान पे सेम सामान मिलता है, इसलिए कोई भी सेलर सामान को बेचने के लिए फालतू रेट भी चार्ज नहीं कर सकता, बंदा खरीदेगा ही नहीं, क्योंकि तेरे से क्यों खरीदूं, फालतू चार्ज कर रहा है, मैं दूसरी दुकान से खरीद लूंगा, डिट्टो सेम चीज मिल रही है, है ना। इसलिए अगला, freedom of entry and exit, this one is very important feature, उसके पीछे पूरी स्टोरी लिखी हुई है। ऐसा कहते हैं अगर एक फर्म को शॉर्ट रन में, शॉर्ट रन मतलब शुरू शुरू में मान लो लॉस हो रहा है परफेक्ट कंपटीशन में, तो यार लॉस हो रहा है, मान लो दस रुपए का सामान वो आठ में बेच रही है, बेचती नहीं है वैसे, मान लो बेच रही है, तो फर्म धीरे धीरे बंद हो जाएगी नुकसान उठा के, तब तक बंद होती रहेगी जब तक इतनी फर्म ना बच जाए कि वो उस रेट पे आ जाए कि नॉर्मल प्रॉफिट हो जाए। जब बहुत सारे बंदे होते हैं ना तो प्राइस कम कर रहे होते हैं, जब बंदे कम हो रहे होते हैं धीरे धीरे प्राइस बढ़ रहा होता है। अकेला बंदा जब सामान बेचता है ना मोटे रेट पे बेचता है, समझ रहे हो? तो लॉस तब तक होता रह जाएगा जब तक लॉन्ग रन में नॉर्मल प्रॉफिट ना हो। अगर शुरू में ही बहुत सारा प्रॉफिट हो रहा है किसी को, मतलब दस रुपए का सामान पचास में बेच रहे हैं, अब नॉर्मल प्रॉफिट बोलते हैं ना, तो लंबे समय में भाई इतनी सारी फर्म एंट्री कर जाएंगी कि यह भी नॉर्मल प्रॉफिट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहां पर स्टोरी ये बता रखी है, क्योंकि किसी को आने जाने की मनाही नहीं है, कोई भी एंट्री कर लो कोई भी एग्जिट कर लो, तो शुरू में लॉस हो रहा है तो वो लॉन्ग रन में नॉर्मल प्रॉफिट हो जाएगा। अगर शुरू में अब नॉर्मल प्रॉफिट है तो भी लॉन्ग रन में नॉर्मल प्रॉफिट होगा, अगर शुरू में नॉर्मल प्रॉफिट है तो लंबे टाइम तक नॉर्मल प्रॉफिट रहेगा। यानी एट the end इस फीचर की इंप्लीकेशन यही है कि परफेक्ट कंपटीशन की एक फर्म लॉन्ग रन के अंदर नॉर्मल प्रॉफिट अर्न करती है। That's it.
है ना। चौथा, परफेक्ट नॉलेज है हर एक फर्म को जो सामान बन रहा है कि कौन सी टेक्नोलॉजी उसके अंदर यूज हो रही है, कहां से वो टेक्नोलॉजी मिलेगी, ठीक है, कौन कौन से इनपुट्स उस चीज में इस्तेमाल किए जा रहे हैं, और दुनिया की बराबर की अप्रोच है, एक्सेस है उस चीज तक, कोई भी लेके बना सकता है, तो डर वाली कोई बात नहीं है। Everyone is having perfect knowledge product के बारे में भी, कंपटीशन के बारे में भी। ये तो था आपके सामने परफेक्ट कंपटीशन। अब देखो मैंने बताया था forms Of Market को दो पार्ट में क्लासीफाई किया, परफेक्ट और इंपरफेक्ट। इंपरफेक्ट में मोनोपोली। अब पीछे पढ़ते हैं मोनोपोली के, छोटे छोटे फटाक से निकालेंगे इसको। मोनोपोली देखो एक ग्रीक वर्ड से बना हुआ शब्द है, मोनो प्लस पॉली। मोनो का मतलब होता है सिंगल, तो सिंगल, और ये क्या लिख दिया ऊपर से चेंज हो रहे हैं, पॉली का मतलब होता है फर्म। तो मोनोपोली एक ऐसी मार्केट है जहां पर कोई भी सामान को बेचने वाली सिर्फ एक फर्म होती है। अब देखो जरा गांव के अंदर एक ही दुकान हो ना, या शहर में या अपने घर के आसपास एक ही दुकान हो, और वो बंदा तुम्हारा दोस्त हो तो सस्ते में सामान दे देगा, दुश्मन हो तो महंगे में देगा। जब एक दुकान होती है ना सामान को बेचने वाली, तो वो ऐसा ही करती है, अपने प्रोडक्ट का प्राइस खुद डिसाइड करती है। मार्केट की दूसरी फर्म का कोई रोल नहीं होता, क्योंकि दूसरी फर्म तो होती नहीं। तो मोनोपोली ऐसी होती है, असलियत में है वो जो पटरी है, कौन सी पटरी है, मेट्रो वाली नहीं, रेल वाली, जो रेलगाड़ी वाली पटरी है उस पर सरकारी रेल चलती है। तो मोनोपोली का एग्जांपल भारत के अंदर इंडियन रेलवे है, इंडियन रेलवे प्योर एग्जांपल है, गवर्नमेंट के अलावा कोई और रेल नहीं चला सकता यहाँ पे। अब ये दुकान है ना इंडियन रेलवे की, ये अलग अलग बंदों से अलग अलग रेट चार्ज कर रही है। बुजुर्गों की टिकट सस्ती, लेडीजों की टिकट सस्ती, जवानों की शायद थोड़ी महंगी हो सकती है, बच्चों की सस्ती, है ना। डिस्क्रिमिनेशन हो गई, पास बनाने पे सस्ता, टिकट लोगे महंगी, डिस्क्रिमिनेशन हो सकती है। इवन दिल्ली की बात करूं तो दिल्ली जल बोर्ड के पास मोनोपोली है कि वो कॉर्पोरेशन का पानी सप्लाई करता है, मतलब पानी सप्लाई करता है लोगों के घरों तक, तो वो भी अलग अलग रेट चार्ज करता है। वो कहता है रेजिडेंशियल एरिया में अलग रेट है और कमर्शियल एरिया में पानी का अलग रेट है। अगर किसी ने होटल खोल रखा है, होटल में वो पानी इस्तेमाल करता है तो पानी का उसको ज्यादा बिल चुकाना पड़ता है। जो रेजिडेंशियल एरिया है वहां पर जो पानी का बिल आता है वो सस्ता आता है। रेजिडेंशियल एरिया मतलब घरों में रहने वाला एरिया, मतलब जहां हम रह रहे हैं नॉर्मली। ऐसी बिजली की कंपनी है, वो कमर्शियल एरिया के लिए अलग रेट चार्ज करती है और रेजिडेंशियल एरिया के लिए अलग रेट चार्ज करती है। तो ये बिजली की कंपनी हो गई जो बिजली प्रोवाइड कर रही है, हालांकि बना तो B H E L, N T P C, N H P C रही है सरकार की कंपनियां, लेकिन जहां मैं रहता हूं वहां पर ठेका दिया हुआ है Tata power Delhi distribution limited वालों को बिजली सप्लाई करने का। तो वो करता है डिस्क्रिमिनेशन। डिस्क्रिमिनेशन का मतलब होता है भेदभाव, अलग बंदों से अलग प्राइस चार्ज करना। असलियत में ऐसा ही होता है, जब किसी सामान को बनाने वाली बेचने वाली एक फर्म होती है तो वो अलग अलग बंदों से अलग अलग प्राइस चार्ज करती है, और एक फर्म है तो उसको बोल रहे हैं मोनोपोली। इस बात को ध्यान रखना। तो मोनोपोली की फीचर्स करनी बहुत जरूरी है। सबसे पहले फीचर्स यहां लिखनी शुरू करेंगे अपन, ग्रीन कलर का इस्तेमाल करेंगे, आपको एक एक करके फीचर तभी क्लियर होती रहेगी। फीचर्स ऑफ मोनोपोली में इधर आ जाओ अपना व्हाइट कलर लेके। पहली, मोनोपोली में सिंगल फर्म होती है, सिंगल फर्म, अकेली एक दुकान है, एंड मैनी बायर्स, खरीदने वाले बहुत है सामान, ठीक है जी। दूसरी फर्म, वो दूसरी फीचर ये प्राइस डिस्क्रिमिनेशन की। मोनोपोली में प्राइस डिस्क्रिमिनेशन होती है। डिस्क्रिमिनेशन का मतलब होता है भेदभाव। अब कोई इसकी डेफिनेशन पूछ ले कि प्राइस डिस्क्रिमिनेशन होता है क्या, तो सुन लो मेरे मुंह से। It refers to the practice of charging different prices from different customers for the same product. Same चीज के लिए अलग-अलग बंदों से अलग-अलग प्राइस चार्ज करना प्राइस डिस्क्रिमिनेशन कहलाता है। अब ये क्योंकि मोनोपोली होती है, काफी सारी सरकारी हैं, कुछ प्राइवेट भी है, तो यहां पर एक दुकान चल रही है तो वो दूसरे बंदे की दुकान को आने नहीं देता। यहां पर एंट्री एग्जिट के लिए फ्रीडम नहीं है, यहां पर रेस्ट्रिक्शन है। रेस्ट्रिक्शन वाला भी सब कुछ क्लियर करता हूं, रुक जाओ। Restriction of entry of new firms and exit of existing firm. अब टाटा पावर दिल्ली डिस्ट्रीब्यूशन चाहे ना कि आज ही बिजली सप्लाई करना बंद करे, वो भी नहीं हो सकता, सरकार का उसके ऊपर भी रेगुलेशन है। तो एंट्री और एग्जिट दोनों के ऊपर कुछ ना कुछ रेस्ट्रिक्शंस हैं, ठीक है। ये सामान ही ऐसा बेचती है, सामान ही ऐसा बेचती है कि उसके जैसा सामान कोई और बिकता ही ना हो मार्केट में, तभी तो ये फर्म चलेगी, वरना क्यों चलेगी। तो यार यहां पर सामान जो बेचा जाता है उसका कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट नहीं होता, नो क्लोज सब्स्टिट्यूट्स। अब कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट नहीं होता, इसी की वजह से यहां पर डिमांड लेस इलास्टिक होती है। डिमांड लेस इलास्टिक का मतलब ED is less than 1, क्योंकि जितने कम सब्स्टिट्यूट उतनी कम इलास्टिसिटी, जितने ज्यादा सब्स्टिट्यूट उतनी ज्यादा इलास्टिसिटी। चार फीचर हो गई। पांचवें नंबर की देख लो, मतलब ये वाली फीचर भी अलग से कर सकते हो वैसे। यहां पर एवरेज रेवेन्यू हमेशा मार्जिनल रेवेन्यू से बड़ा होता है, इस बात को समझना। मार्जिनल रेवेन्यू से आपको बड़ा मिलेगा एवरेज रेवेन्यू, यानी अगर ये ए आर कर्व है, ये रेवेन्यू वाले चैप्टर में बता रखा था, ये एम आर कर्व है, ये A R M R curve in forms of market के रेवेन्यू वाले चैप्टर में करा रखे हैं, तो इसको ऐसे मान के चलो, ठीक है। मोटे मोटे तौर पे आपको यही फीचर्स करनी है, ज्यादा फीचर के चक्कर में पड़ना नहीं है, इतने फीचर्स आपके काम किए, बस इसका ध्यान रखना। रेस्ट्रिक्शन होती है entry and exit of firms पे, इसी की वजह से मोनोपोली लॉन्ग रन के अंदर अब नॉर्मल प्रॉफिट यानी सुपर नॉर्मल प्रॉफिट अर्न करती है। शॉर्ट रन में चाहे लॉस हो रहा हो, नॉर्मल प्रॉफिट हो, सुपर नॉर्मल हो, लॉन्ग रन में हमेशा नॉर्मल प्रॉफिट अर्न करेगी, क्योंकि इसी के पास पावर है full control over price. Price maker है फर्म यहाँ पे, full control over price, price maker है फर्म यहाँ पे, क्योंकि परफेक्ट कंपटीशन में प्राइस चेक करती है, यहाँ प्राइस मेकर है। अब कोई तुमसे बोल दे भाई ये मोनोपोली के कॉजेस क्या है, अलग कलर से, तो यहां बॉक्स में डालो, ठीक है, ये अलग कॉन्सेप्ट है। कॉजेस ऑफ मोनोपोली, मोनोपोली बनती कैसे है?
Causes of monopoly, this is different concept. भाई बनने के रीजन देख लो, येलो कलर से लिखूंगा। पहला, तुम कोई ऐसा सामान बन-, बेचने लग जाओ जो दुनिया में किसी और के पास नहीं है, तुम्हारी मोनोपोली हो जाएगी। तुम उसका पेटेंट राइट ले लो तो कोई उसको कॉपी भी करके नहीं बेच पाएगा। पेटेंट राइट मतलब सरकारी अधिकार ऐसे होते हैं जो एक्सक्लूसिव होते हैं, जो बंदा लेता है वही उसको कर सकता है। तो कोई बंदा अगर कोई यूनिक सामान बना रहा हो और उसका पेटेंट राइट ले ले तो उसकी मोनोपोली हो जाती है। दूसरा कारण, मान लो तुम बना रहे हो, मैं बना रहा हूं, हम दोनों दोस्त बन गए, दोनों ने मिलके ठोक दिया दावा कि हमारी कंपनी मोनोपोली है। उस ग्रुप को, जो हमारा ग्रुप बनेगा उसको बोलते हैं कार्टेल। वर्ल्ड में बहुत सारे एग्जाम्पल है कार्टेल के। तुम्हें कोई कार्टेल का एग्जाम्पल पता है तो कमेंट सेक्शन में बताओ। कार्टेल मतलब ग्रुप होता है जो मोनोपोली बना लेता है। तीसरा, गवर्नमेंट लाइसेंसिंग, सरकार लाइसेंस दे देती है मोनोपोली बनाने की। जैसे Tata power Delhi distribution limited को हमारे इलाके में दी हुई है, एक दूसरा इलाका उसमें बी एस ई एस यानी रिलायंस फ्रेश को दी, रिलायंस फ्रेश कह रहा हूं, रिलायंस कंपनी को दिया हुआ है बिजली बांटने का ठेका। फिर कुछ गवर्नमेंट खुद भी मोनोपोली क्रिएट कर लेती है, गवर्नमेंट क्रिएटेड मोनोपोली। इसमें रेलवे एग्जांपल है, इंडियन रेलवे, ठीक है। ये these these are the basic reason of formulation of monopoly, arising monopoly, जो आपको पता होने चाहिए। These are the features of monopoly. तो ये हो गई। इसके बाद मैं आपको मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन कराना चाहता हूं, लेकिन वो नहीं कराऊंगा, पहले ओलिगोपोली कराऊंगा। ओलिगोपोली कराऊंगा। ओलिगोपोली ग्रीक वर्ड से मिलकर बना है, जिसमें दो शब्द आते हैं, ओलिगो और पोली। इस बात को ध्यान रखना। अब भाई ओलिगो जो होता है इसका मतलब होता है फ्यू, और पोली जो होता है अभी बताया था इसका मतलब होता है फर्म। तो ओलिगोपोली एक ऐसी फॉर्म्स Of Market है जहां पर किसी भी सामान को बेचने वाली बहुत कम नंबर ऑफ फर्म होती है। जैसे कि इंडिया में देखो, मोबाइल फोन की सिम बेचने वाली कंपनी एयरटेल, वोडाफोन आइडिया, जियो, और बताओ कौन सी है, होगी तो एक दो और होगी, ऐसे है नहीं, बीएसएनएल वगैरह नहीं अब, आ, तो बहुत कम है, है ना। अगर बताओ इंडिया, आ, पूरे वर्ल्ड में देख लो, कोल्ड ड्रिंक बेचने वाली कंपनी पेप्सी और कोका कोला, और कोई बताओ। अब तुम बोलोगे सर फैंटा, फैंटा तो कोका कोला की है, थम्स अप कोका कोला की है, लिम्का कोका कोला की है, माजा कोका कोला की है, स्लाइस पेप्सी की है, मिरिंडा पेप्सी की है, सेवन अप पेप्सी की है। तो कुछ पेप्सी की है, कुछ को-, कोका कोला की है। तो कोल्ड ड्रिंक तो मेनली यही बेच रही है एक स्टैंडर्ड फॉर्म में पूरे वर्ल्ड में, दो ही कंपनी है। तो कुछ ऐसी फॉर्म Of Market होती है जहां पर बहुत कम नंबर ऑफ फर्म्स होते हैं। अगर टू फर्म्स हैं तो उसको बोलते हैं डुओपोली। अब डुअल सिम फोन होते हैं ना, डुओ का मतलब दो होता है। अगर तीन फर्म है कोई सामान बेचने वाली तो उसको बोलते हैं ट्रायोपोली।
चार है तो ओलिगोपोली, मतलब ये दोनों भी ओलिगोपोली ही है, लेकिन स्पेशल नाम भी है इनका। ऐसा मत कहना कि ओलिगोपोली नहीं है, ये भी ओलिगोपोली है भाई, ठीक है। तो ओलिगोपोली वो फॉर्म Of Market होती है जहां पर किसी भी सामान को बेचने वाली फ्यू फर्म्स होती है, लेकिन इन फ्यू फर्म्स का साइज बहुत बड़ा होता है। जो भी आप टीवी के अंदर एड देखते हो, जनरली वो एड पे खर्चा करने वाली ओलिगोपोली फर्म होती है यार, बहुत अव्वल दर्जे का खर्चा करती है। मैं पेट्रोल का एग्जांपल दे रहा था ना आपको, वो पेट्रोल परफेक्ट कंपटीशन तो नहीं है। पेट्रोल को बेचने वाली इंडिया में कंपनी पांच छह है। ऐसा देखिए मैंने रिलायंस है, Hindustan petroleum, Indian oil, Bharat petroleum, पांच छह कंपनी है, सात लगा लो, एक मुझे नहीं पता होगी यार, इतनी कंपनी सात है। फ्यू लार्ज फर्म्स है, फ्यू की डेफिनेशन नहीं है कि दस होगी या पंद्रह होगी, फ्यू का मतलब आप पंद्रह के आसपास मान लो, पंद्रह से ज्यादा फर्म्स नहीं। तो किसी भी सामान को बेचने वाली ये जो फर्म्स है बहुत बड़ी बड़ी साइज की है, बहुत ज्यादा पैसा है इन पे। तो इन फर्म्स की अगर फीचर देखें, ओलिगोपोली के फीचर्स ऑरेंज कलर से यहां लिखूंगा, ओलिगोपोली की फीचर्स क्या होती है ये देख लो जी। पहली फीचर कि यहां पर फ्यू फर्म्स हैं तो बोलते हैं ये फ्यू लार्ज फर्म्स हैं, बायर्स बहुत सारे हैं, वो लिखना लिखो, लेकिन इससे काम चल जाएगा। दूसरा, ये एडवर्टीजमेंट पे बहुत खर्चा करती है, तो ह्यूज एडवर्टीजमेंट कॉस्ट होती है इनकी, पेप्सी कोक वगैरह की, ठीक है। यहां पर भी कोई मनाही नहीं है, कोई भी फर्म खोल लो, कोई भी फर्म खोल के चले जाओ, लेकिन रेस्ट्रिक्शन हो जाती है फिर भी, क्योंकि जितना पैसा इनके पास है उतना पैसा अरेंज करना बड़ा मुश्किल काम होता है। तो कैपिटल यानी फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट इतनी फुलफिल करना बहुत मुश्किल काम है। तो थर्ड नंबर की फीचर, यहां फ्रीडम नहीं बनती बल्कि बनती है रेस्ट्रिक्टेड एंट्री। रेस्ट्रिक्टेड एंट्री क्या है? रेस्ट्रिक्टेड एंट्री फंड्स की रिक्वायरमेंट रेस्ट्रिक्टेड एंट्री है। जो ये टेक्नोलॉजी यूज करती है वो ये खुद शेयर नहीं करती, तो देना बड़ा मुश्किल काम होता है, तो वो रेस्ट्रिक्शन है, सरकारी रेस्ट्रिक्शन नहीं है यहाँ पे, ठीक है। ये फर्म्स एक दूसरे के ऊपर इंटरडिपेंडेंट रहती है, इंटरडिपेंडेंसी होती है, इंटरडिपेंडेंट ऑन ईच अदर। कैसे? अब ये मानो पेप्सी है, इधर कोक है, इंडिया में कोल्ड ड्रिंक बेच रही है और दोनों को पता लग गया कि इंडिया में डेली एक हजार लीटर कोल्ड ड्रिंक बिकती है, डेली बिकती है। तो पेप्सी भी एक हजार बनाएगी, कोक भी एक हजार बनाएगी, तो टोटल तो दो हजार बना देगी, किसी ना किसी का तो वेस्ट होगा। तो ये देखती है अगर इसने पांच सौ बना दिया तो ये पांच सौ ही बनाएगी, ये अगर छह सौ बना रही है तो इसको चार सौ बनाना चाहिए, लेकिन फिर ये भी छह सौ ही बनाएगी तो फिर दोनों का वेस्ट होगा। इसलिए दोनों गलत करती ही नहीं, दोनों ही आधा आधा डिसाइड कर लेती है मार्केट शेयर के हिसाब से। हाँ, वेस्ट करना हो तो करेंगी भी, थोड़ी सी मिस्टेक तो होती है। तो फर्म आउटपुट को लेकर या प्राइस को लेकर एक दूसरे के साथ जुड़ी रहती है, रिजिड रहती है एक दूसरे के रिलेटेड। यानी अगर पेप्सी की दस रुपए की बोतल है, कोक की ग्यारह की है, तो ऐसा नहीं है कि पेप्सी, अ, कोक वाला नौ रुपए की कर देगा इसको, क्यों ये नौ की कर देगा तो ये आठ की कर देगा, ऐसे कम करते रहेंगे तो प्राइस वॉर दोनों की लड़ाई हो जाएगी ना, लड़ाई हो जाएगी तो कोई तीसरी कंपनी एंटर कर जाएगी, तो लड़ाई नहीं करते जनरली, आपस में लड़ाई नहीं करते, होने को तो हो जाए, ठीक है। तो यहां पर जो भी प्राइस हो उन दोनों का सेम हो या ना हो, प्राइस वो रिजिड रहता है। रिजिड का मतलब जो भी है वो लंबे टाइम तक बदलता नहीं है, कांस्टेंट रहता है, ठीक है। पांच फीचर हो गई इसकी। छठे नंबर पे आप मुझे बता दो कि <clears throat> सर्दियां चल रही है, चिल्ड कोल्ड ड्रिंक मिलती है दुकान पे, सस्ती कर दी कंपनी ने तो ज्यादा खरीदने लग जाओगे, प्राइस कम होता है तो लोग डिमांड करते हैं ना ज्यादा, तो कोल्ड ड्रिंक सस्ती हो जाएगी तो ज्यादा कोल्ड ड्रिंक खरीदोगे, सर्दियों में तो नहीं खरीदेगा कोई, है ना। सिम सस्ती हो जाएगी तो ज्यादा सिम खरीदोगे, ज्यादा फोन नंबर रख लोगे अपने पास, नहीं। तो यहां पर प्राइस और डिमांड का रिलेशन बड़ा मुश्किल होता है कैच करना, तो प्राइस और डिमांड के बीच में रिश्ता इसका पता लगाना बड़ा मुश्किल काम होता है, तो इसलिए यहां पर कोई डिमांड कर्व नहीं होता, तो बोलते हैं यहां पर इनडिटर्मिनेट डिमांड कर्व होता है। इनडिटर्मिनेट यानी डिमांड कर्व डिटरमाइन करना मुश्किल है, क्योंकि यहां पर फ्यूचर फोरकास्टिंग किस हिसाब से डिमांड प्राइस को देखकर बदलेगी, वो प्राइस डिमांड का रिलेशन एस्टैब्लिश ही नहीं हो रहा, तो that is why indeterminate demand curve. यहां पर जो इंपॉर्टेंट फीचर है जो आपको एक्सप्लेन करने के लिए आ सकती है वो इंटरडिपेंडेंसी, प्राइस रिजिडिटी और ये इनडिटर्मिनेट डिमांड कर्व, ये तीन इंपॉर्टेंट फीचर्स है भाई इसकी, ध्यान रखनी है। और सातवें नंबर का, यहां पर जो सामान बेचा जाता है उसका नेचर कैसा होता है, नेचर ऑफ प्रोडक्ट, या होमोजीनियस बेचा जाता है, हेट्रोजीनियस, कोई भी बेचा जा सकता है, होमोजीनियस भी और हेट्रोजीनियस भी। अब सिम, मोबाइल फोन की सिम होमोजीनियस टाइप है, सिमिलर सिमिलर है। अब तुम बोलो तो पेप्सी को की थोड़े डिफरेंट हो सकते हैं, है ना, सेम भी हो सकते हैं। तो होमोजीनियस हेट्रोजीनियस, अंबुजा सीमेंट ले लो और दूसरी सीमेंट ले लो, सीमेंट बेचने की भी दस बारह कंपनियां हैं, वो भी ओलिगोपोली का पार्ट है इंडिया में, ठीक है। <clears throat> अब टाइप्स ऑफ ओलिगोपोली की बात करते हैं, यही बात कर रहे हैं। अगर ओलिगोपोली फर्म परफेक्ट सब्स्टिट्यूट्स बेच रही है, यानी जैसे कि सीमेंट की बात करें, दो कंपनियां सेम सीमेंट बेच रही हैं, तो उनको बोलेंगे वो प्योर ओलिगोपोली है, या फिर इसको परफेक्ट ओलिगोपोली बोल देंगे, परफेक्ट कंपटीशन की तरह। तो कोई, कोई तुमसे पूछ ले कि परफेक्ट ओलिगोपोली होती क्या है, इसको बताएंगे भाई, हाँ, ओलिगोपोली। परफेक्ट ओलिगोपोली वो ओलिगोपोली फर्म्स होती है जहां पर होमोजीनियस प्रोडक्ट बेचा जाता है, जैसे कि सीमेंट कंपनीज मान लो, सिंपल डेफिनेशन। फिर एक होती है इंप्योर ओलिगोपोली, या फिर इम्परफेक्ट ओलिगोपोली। इम्परफेक्ट ओलिगोपोली वो ओलिगोपोली होती है जो हेट्रोजीनियस प्रोडक्ट बेचती है, यानी वो सामान बेचती है जो एक दूसरे से अलग है। किस चीज में? हाइट, वेट, कलर, साइज में अलग है। मान लो दोनों कंपनी सीमेंट बेच रही है, इसका सीमेंट बिल्कुल ही अलग है, उसका सीमेंट बिल्कुल ही अलग है, एक का व्हाइट है, एक का ग्रे सीमेंट है, तो वो हेट्रोजीनियस हो गया। दोनों व्हाइट सीमेंट बेच रही है तो होमोजीनियस टाइप हो गया, ठीक है। और ओलिगोपोली को डिवाइड करने वालों ने दो पार्ट में और डिवाइड किया है। अगर ओलिगोपोली एक दूसरे से कोऑपरेट कर रही है, मिलके चल रही है, तो इनको बोलते हैं कॉल्यूसिव ओलिगोपोली, कॉल्यूसिव या फिर कोऑपरेटिव ओलिगोपोली। अगर लड़ाई कर रही है आपस में, मतलब वॉर कर रही है, कंपटीशन कर रही है, तो इनको बोलते हैं नॉन कॉल्यूसिव ओलिगोपोली। पेप्सी कोक लड़ाई करने लग जाए तो नॉन कॉल्यूसिव हो जाएंगी। इसको नॉन कोऑपरेटिव ओलिगोपोली भी बोलते हैं, नॉन कोऑपरेटिव ओलिगोपोली भी बोलते हैं। अब ये जो कॉल्यूसिव होती है ये कार्टेल बना लेती है, दे फॉर्म कार्टेल, ये मिलके ग्रुप बना लेती है, ये कार्टेल नहीं बनाती, दे कंपीट, ये लड़ती हैं एक दूसरे से, कंपटीशन करती है। बहुत जल्दी समझा रहा हूं लेकिन काम की बात समझा रहा हूं, समझे? तो ये टाइप्स ऑफ ओलिगोपोली था। अब रह गया था बीच में ओलिगोपोली कंपटीशन, थैंक यू नहीं बोल रहा, ठीक है। और मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन, ये सबसे ज्यादा रियलिस्टिक मार्केट लगती है मुझे। तुम टी शर्ट खरीदने चले जाओ, बहुत सारी दुकान मिल जाएगी, नहाने का साबुन बहुत सारी ब्रांड्स का मिल जाएगा, है ना, अनलिमिटेड दुकानें, अनलिमिटेड ब्रांड्स मिल सकते हैं। और सब की सब दुकानों पे अलग अलग कलर की टी शर्ट होगी, सिर्फ किसी पे लिखा होगा Commerce Wallah, किसी physics wallah, किसी पे गेट वाला, किसी पे मतलब अलग अलग नाइक, रिबॉक वगैरह कुछ भी हो सकता है। मतलब पेन ले लो, हर दुकान पे अलग अलग मिल जाएगा पेन खरीदने के लिए, है ना। तो असलियत में ऐसी मार्केट होती है। तो एक फर्म तो है नहीं किसी भी सामान को बेचने वाली, मोनोपोली नहीं है। अब सिर्फ दो या लिमिटेड भी नहीं है तो ओलिगोपोली भी नहीं है टी शर्ट की मार्केट, अनलिमिटेड भी नहीं है, और ताकि सबकी दुकान पे सेम मिलता हो तो परफेक्ट कंपटीशन भी नहीं है असली में। असली में जो कंपटीशन है वो मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन है। मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन वो कंपटीशन होता है जहां पर किसी भी सामान को बेचने वाले बहुत सारी कंपनीज होती हैं, लार्ज नंबर ऑफ कंपनीज भी और लार्ज नंबर ऑफ सामान खरीदने वाले भी, large number of buyers and large number of sellers. हाँ, कितने? परफेक्ट कंपटीशन से कम है ना, लार्ज है लेकिन परफेक्ट कंपटीशन से कम है। दूसरा, यहां पर हर दुकान पे जो सामान बेचा जाता है वो थोड़ा बहुत अलग अलग होता है, यानी अर्जुन के पराठे अलग होंगे, सुनील के पराठे अलग होंगे, ढाबे वालों के, तो डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट होता है, होंगे आलू के ही लेकिन अलग अलग होंगे। इसी को ही हम हेट्रोजीनियस प्रोडक्ट बोलते हैं। अब क्योंकि यहां पर सब्स्टिट्यूट्स हैं ही है, चाहे आलू के पराठे खाने हैं अर्जुन के खाओ या सुनील के खाओ, है ना, सब्स्टिट्यूट तो है ही, तो इसलिए डिमांड यहां पर इलास्टिक है, एक से ज्यादा है, इस बात को समझना। थर्ड नंबर पे कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, पूरी फ्रीडम है, कोई भी पराठे की दुकान खोलो, आओ और जाओ, कोई भी टी शर्ट की दुकान खोलो, no restriction on entry and exit of firms.
कोई दिक्कत नहीं है। अब देख लो ना, तुम्हें कोई मन कर रहा है परचून की दुकान खोलने का तो घर के बाहर खोल लोगे, गली के बाहर खोल लोगे, कोई मना कर देगा क्या? कोई नहीं करेगा। असलियत में यही होता है, ठीक है। यहां पर किसी को नहीं पता कि कैसे काम करना है कैसे नहीं करना, इंपरफेक्ट नॉलेज है, मतलब सब अपनी अपनी प्राइवेसी बना के चलते हैं, कोई शेयर ही नहीं करता क्या टेक्नोलॉजी लगी है, क्या रॉ मटेरियल लगा है, जो भी कोई भी अपनी मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है चोरी छुपे छप्पर में काम कर रही है दुनिया। Imperfect knowledge feature monopoly firm की भी है, मैंने लिखी नहीं है लेकिन आप ध्यान रखना, ठीक है। पांचवें नंबर पे यहां पर एवरेज, एवरेज कह रहा हूं, सेलिंग कॉस्ट होती है, जैसे परफेक्ट कंपटीशन में सेलिंग कॉस्ट नहीं होती, यहां हर एक फर्म अपनी एडवर्टीजमेंट करती है लोकल लेवल पे या किसी भी लेवल पे, एक्स्ट्रा सेलिंग कॉस्ट एडवर्टीजमेंट चालू रहती है। जो ज्यादा एडवर्टीजमेंट करता है वो बताता है मेरा सामान ज्यादा अच्छा है, मेरी क्वालिटी सबसे ज्यादा अच्छी है, तो मेरा सामान खरीद लो, मेरा सामान महंगा है, बिकता है। लोगों का प्राइस अलग अलग होता है, यहाँ पर बिकता है सबका, ठीक है। एवरेज रेवेन्यू यहाँ पर मार्जिनल रेवेन्यू से ज्यादा होता है मोनोपोली की तरह, लेकिन मोनोपोली की तरह बिल्कुल सेम नहीं, इस बात को ध्यान रखना। ये ए आर कर्व है, ये एम आर कर्व है मान लो, ठीक है, यहां से शुरू हुआ है मान लो एक पॉइंट से, तो ऐसा ही होता है, A R is more than M R. तो ये कुछ बेसिक फीचर्स हैं मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन के, जिसमें स्टार्टिंग की चार सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फीचर है। फिर होने को तो और भी हो, यहाँ पर फुल कंट्रोल ओवर प्राइस नहीं होता फर्म का, तो उस चीज को छोड़ दो। लॉन्ग रन के अंदर फर्म नॉर्मल प्रॉफिट ही अर्न करती है, इस बात को भी ध्यान रखना, normal profit in long run. तो लॉन्ग रन के अंदर जो कॉन्सेप्ट है ओलिगोपोली का नहीं है आपके कोर्स में, परफेक्ट कंपटीशन लॉन्ग रन के अंदर normal profit, monopolistic competition long run के अंदर normal profit, monopoly long run के अंदर abnormal super normal profit. Short run में कुछ भी हो सकता है, सबके साथ सेम हो सकता है, अलग अलग भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो यार यहां पर ये सारी फीचर्स बता के मैंने चैप्टर की basic basic forms of market को खत्म किया है। आपको अभी भी कोई दिक्कत, डाउट, परेशानी है कमेंट सेक्शन में बता दो, मैं उस समस्या का समाधान निकाल दूंगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं रहेगी। और अगर इसके ऊपर कुछ क्वेश्चन रह रहा है, तीनों फॉर्म्स Of Market हो गई है, तीनों की फीचर्स हो गई हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है ना। क्या कुछ पूछना चाहते हो तो पूछ लेना, और नहीं पूछना चाहते तो मैंने चैप्टर आपको कराई दिया है, इसमें फॉर्म्स Of Market कराया है, मतलब थ्योरी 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 कराई है, तीनों का डिफरेंस भी आ सकता है आपस में एक दूसरे का। मोनोपोली और परफेक्ट कंपटीशन में जनरली डिफरेंस आते रहते हैं, तो कैसे बना सकते हो? मोनोपोली में एक फर्म है, मोनो और परफेक्ट कंपटीशन में लार्ज नंबर ऑफ फर्म्स हैं। मोनोपोली में प्राइस डिस्क्रिमिनेशन होती है, परफेक्ट कंपटीशन में नहीं होती। मोनोपोली में लॉन्ग रन में अब नॉर्मल प्रॉफिट होता है, परफेक्ट कंपटीशन में लॉन्ग रन में नॉर्मल प्रॉफिट होता है। मोनोपोली में less elastic demand, perfect competition में परफेक्टली इलास्टिक डिमांड। मोनोपोली में A R is more than M R, perfect competition में A R is equal to M R. तो फीचर्स के बेसिस पे किसी भी फॉर्म Of Market के बीच में डिफरेंस आ जाता है। अब आपसे ये पूछता हूं, मैं यहां पर तीन कर्व बनाऊंगा, तीनों के तीनों ए आर कर्व हैं या डिमांड कर्व मान लो तुम इसको, एक दो तीन, A R one, A R two, और ए आर थ्री। तो बताओ कौन सा कौन सी फर्म का है, तुम मत बताओ, मैं बता रहा हूं। ये वाला ए आर परफेक्ट कंपटीशन का है क्योंकि पैरेलल टू एक्स एक्सिस है डिमांड कर्व, और इन दोनों में से ज्यादा इलास्टिक कौन सा है, ए आर टू ज्यादा इलास्टिक है क्योंकि जितना फ्लैट होता है उतना ज्यादा इलास्टिक है। ये मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन का है, इस बात को ध्यान रखना। और लास्ट वाला है मोनोपोली का। तीनों को अगर एक साथ कंपेयर भी करना हो तो देख लो, क्योंकि जिसका जितना फ्लैट होता है उसकी इलास्टिसिटी उतनी ज्यादा होती है, तो इलास्टिसिटी भी इन तीनों में अलग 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 डिफरेंस बन सकता है। तो आ, मैंने इसको तुम्हें समझाने के पर्पज से समझाया है, किसी क्वेश्चन आंसर लिखने के पर्पज से नहीं समझाया। तुम ये समझ जाओगे तो वैसे ही कर लोगे। तो आज की क्लास में दोस्तों इतना ही। फिर जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, धन्यवाद।